इसका नाम एग्जिट पोल नहीं है, इसका नाम मोदी मीडिया पोल है। ये मोदी जी का पोल है, फैंटेसी पोल है उनका। Thank you.
सर कितनी सीटें आ रही हैं आपके हिसाब से?
सिद्धू मूसेवाला का सॉन्ग सुना आपने? 295 295।
पहले लोकसभा चुनाव को लेकर और अब एग्जिट पोल के आंकड़ों को लेकर देश में हलचल मची हुई है। एग्जिट पोल के आंकड़ों के जरिए क्या मनोवैज्ञानिक जंग छिड़ चुका है, ये एक बड़ा सवाल है। एक जून को भले ही चुनाव खत्म हो गए हैं, मगर लगता है कि नतीजे भी उसी दिन घोषित कर दिए गए, वो भी बीजेपी के पक्ष में, क्योंकि जिस तरह से ज्यादातर मीडिया ने एनडीए के पक्ष में एक तरफा आंकड़े दिखाए, ये तो यही बयां करता है। खैर, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि क्या एग्जिट पोल के आंकड़ों के जरिए विपक्ष पर मनोवैज्ञानिक हमला किया जा रहा है। जो सर्वे किए गए हैं, क्या वाकई में वो सटीक है? दरअसल आंकड़ों के मुताबिक नौ एग्जिट पोल में एनडीए को तीन सौ उनसठ सीटों से लेकर 401 सीट मिलता हुआ दिखाई दिया, तो वहीं तीन एग्जिट पोल में एनडीए को 400 से लेकर 401 सीटें दी गई। मगर हैरान करने वाली बात यह है कि सभी सर्वे एजेंसियों के आंकड़े भला बराबर कैसे हो सकते हैं। मगर इससे इतर तमिलनाडु, पंजाब, केरल और बंगाल में भाजपा को बढ़त मिलते हुए दिखाया गया। ऐसे में इस बात से तो जनता भी सकते में है, क्योंकि साल 2014 में तमिलनाडु में भाजपा को केवल एक सीट ही मिली थी, तो वहीं साल 2019 के चुनाव में एनडीए को शून्य सीट यहां मिली थी। बंगाल की बात करें तो यहां एग्जिट पोल में भाजपा को 23 से 32 सीटें दी गई हैं, तो वहीं तमिलनाडु में 18 सीटें भाजपा को दी गई हैं। दरअसल दरअसल 2021 में हुए विधानसभा चुनाव में इंडिया टुडे ने एग्जिट पोल में बीजेपी को 134 से लेकर 160 सीट दी थी, तो रिपब्लिक चैनल ने 165 से लेकर 182 सीट भाजपा के पक्ष में दर्शाया था। इंडिया टीवी ने 173 से लेकर एक सौ बानवे सीट बीजेपी को दी थी, मगर इसका परिणाम ठीक इसके उलट निकला और 10 एग्जिट पोल के आंकड़े विधानसभा के चुनाव में गलत साबित हुए, क्योंकि बीजेपी को महज 77 सीटें ही यहां मिली और टीएमसी जीत गई। वहीं इंडिया गठबंधन ने लोकसभा चुनाव में दो सौ पंचानवे सीट मिलने का दावा किया है। जिस तरह से मीडिया द्वारा एनडीए को एक तरफा एग्जिट पोल के आंकड़ों के जरिए जिताया गया है, ऐसे में विपक्ष बिल्कुल भी हताश और निराश नजर नहीं आ रहा है। विपक्ष ठान चुका है कि नतीजे जो भी हो, हमने मोर्चा बांध कर रखना है। इंडिया अलायंस को सारे गोदी मीडिया द्वारा 200 से ज्यादा सीटें नहीं दी गई हैं, जिससे ये साफ हो जाता है कि अगर चुनाव नतीजे में ये आंकड़े लगभग भी आए तो चुनाव आयोग पर धांधली को लेकर कोई सवाल नहीं खड़ा करेगा।
क्योंकि इससे पहले चुनाव आयोग पर चुनावी प्रक्रिया को लेकर कई सवाल उठ चुके हैं, मगर जिस तरह माहौल तैयार किया गया है, ऐसे में नतीजे एनडीए के पक्ष में आते हैं तो जनता के मन में कोई शंका ना हो, इसको देखते हुए पूरी स्ट्रैटेजी तैयार की गई है। मगर इससे इतर एक जून को ही राहुल गांधी ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को जिस तरह अग्निवीर के शहीद सैनिकों को बराबरी का दर्जा देने को लेकर पत्र लिखा और कहा कि इन सैनिकों के साथ भेदभाव करना राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरे में डाल सकता है, ये सचमुच काबिले तारीफ है। क्योंकि ये पत्र अपने आप में बताता है कि राहुल गांधी को फर्क नहीं पड़ता कि वो चुनाव में हार रहे हैं या जीत रहे हैं, वो किसी शोक में डूबे नहीं हैं, बल्कि अपने मुद्दों पर अड़े हुए हैं। तो वहीं सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने ट्वीट कर कहा कि भाजपा मीडिया ने Exit Poll में भाजपा को 300 का आंकड़ा दिखाया है ताकि घपला करने की गुंजाइश बन सके। भाजपा मीडिया के द्वारा पहले ही ये आंकड़ा तैयार किया गया था, बस आज इसे जारी किया गया है। तो वहीं कांग्रेस के जयराम रमेश ने कहा, जिन बातों को लेकर हम आश्चर्यचकित हैं वो ये हैं, पहले ही Exit Poll के जरिए मीडिया ने एनडीए को विजेता घोषित कर दिया है ताकि जनता शक न कर सके। इसी वजह से पहले से ही Exit Poll के आंकड़े एनडीए के पक्ष में दिखाए गए हैं। साल 2019 पर नजर डालें तो एक पत्रकार को एक्सिस माई इंडिया के प्रदीप गुप्ता ने बताया था कि बंगाल, उड़ीसा, झारखंड और राजस्थान जैसे राज्यों में एक्सिस के सर्वे करने वालों को जमकर पीटा गया, उन्हें थाने में बिठाया गया और बंगाल के एक सर्वेयर को तो जेल में डाल दिया गया। इस बात की क्या गारंटी है कि इस बार भी लोकसभा चुनाव में सर्वे एजेंसियों के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ होगा? कई लोगों का कहना है कि वोटर लिस्ट से उनके नाम तक काट दिए गए। अमूमन यही होता है कि सर्वे एजेंसियां Exit Poll के आंकड़ों को कुछ हद तक बढ़ाकर दिखाती हैं, मगर इस बार तो एक तरफा ही दिखाया गया। इधर पीएम नरेंद्र मोदी कहते हैं कि 4 जून को विपक्ष के नेता अपने हार का ठिकरा ईवीएम पर फोड़ेंगे, मगर आपको बता दें कि 17 मार्च को ही कांग्रेस ने कह दिया था कि वो ईवीएम के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा माहौल बनाया जा रहा है ताकि वोटों की गिनती के दौरान आसानी से धांधली की जा सके। Exit Poll को लेकर गोदी मीडिया जिस तरह से बेलगाम हो चुकी है, ऐसे में उन्हें सोचने की जरूरत है कि जनता ने बीजेपी को वोट दिया है, ना कि उनके गलत करतूतों पर जीत का मुहर लगाया है। खैर, आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा।